दोस्तों ये मूवी एक ऐसे लड़के की है जिसको अपनी स्कूल टीचर से प्यार हो जाता है और अपनी टीचर को पाने के लिए वो किस हद तक चला जाता है देखेंगे आज की इस मूवी में तो मूवी की शुरुआत लाना नाम की एक स्कूल टीचर को दिखाते हुए होती है जो एक मेरिड वुमेन थी उसकी एक बेटी थी जिसका नाम था राशा लाना जिस स्कूल में पढ़ाती थी वहाँ पर बेनी नाम का एक हेंडिसम और शरारती हरकते करने वाला लड़का भी पढ़ता था जो लाना के क्लास में पढ़ाते वक्त सिर्फ उसे ही देखता रहता था मानूर जैसे वो लाना को प्यार करने लगा हुँए देखकर लाना भी उसकी तरफ अट्रैक्ट हो जाती है उसे समझ में नहीं आता कि वो बेनी को कैसे डील करें क्योंकि वो उसका सिर्फ एक स्टुडेंट था कभी-कभी तो बेनी लाना के इतना करीब आ जाता था कि लाना को खुद पर कंट्रोल कर पाना बहुत मुश्किल हो जाता था इसलिए लाना उसके अट्रेक्शन से बचने के लिए कुछ भी करने को तयार थी वो जितना हो सकता उतना दूर उससे रहने की कोशिश करती एक दिन लाना सुबह प्लास में पहुचकर अपने सभी स्टुडेंट्स को टेस्ट पेपर बाती है और उनको इंस्ट्रक्शन देने के बाद पेपर लिखने को कहती है तभी वो नोटिस करती है की बेनी पेपर में कुछ भी नहीं लिख रहा और उसी की तरफ देखे जा रहा है लाना उसको इग्णो करके दूसरी तरफ देखने लग जाती है प्लास के बाद वो अपनी बेटी राशा को स्कूल से लेने जाती है राशा उसे हक करके के बताती है कि स्कूल बहुत बोरिंग था इस पर लाना हसने लगती है फिर वो राशा को कार में बिठाती है कि तभी उसकी नजर बेनी पर पढ़ती है जो अपने डॉक को टहला रहा था वो फोड़ी देर बेनी को देखने के बाद कार ड्राइव करके चली जाती है। अगले दिन लाना की एक स्टुडेंट जर्मी क्लास में प्रेजेंटेशन देती है तभी लाना की नजर दो लड़कियों पर पढ़ती है जो फोन पर वीडियोस देखकर हस रही थी। लाना उन्हें वार्म करते हुए फोन को अपने बैग में रखने के लिए कहती है पर वो दोनों नहीं सुनती तो लाना उनसे उनका फोन ले लेती है और कहती है कि वो क्लास के बाद उनका फोन लोटा देगी। इस पर वैलरी नाम की लड़की लाना को फोन देते हुए उसे गंदी चुलैल कहती है जिसे सुनकर क्लास के बाकी स्टुडेंट्स हसने लगते हैं। लाना उस लड़की को कहती है कि वो स्कूल अथरिटी से उसकी शिकायत करेगी जब ब्रेक की टाइम लाना चायपी रही थी तब ही अचानक उसकी नजर बेनी पर पढ़ती है जो बैलरी को परेशान कर रहा था। बेनी बैलरी के बैक से सारा सामान निकाल कर फेक देता है इतना ही नहीं वो उसकी साइकल को भी गिरा कर खराब कर देता है। इस घटना के बाद Lana staff room में बैठी एक दूसरी teacher के साथ बेनी के बारे में बात करती है वो उसे बताती है कि वो बेनी के बारे में क्या सोचती है और बेनी कैसा react करता है। वो teacher से उसकी राय लेना चाहती थी पर वो teacher confused हो जाती है और उसे समझ नहीं आता कि वो क्या राय दे तब Lana उससे कहती है कि उसे परेशान होने की जरूरत नहीं। अगले दिन क्लास के बाहर Lana बेनी से कहती है कि वो उससे कुछ बात करना चाहती है वो उसे खाली क्लासरूम में ले जाती है और बैठने को कहती है फिर उसका हाल चाल जानने के बाद वो उससे पूछती है कि उसे स्कूल में अच्छा लग रहा है या नहीं पर बेनी उसकी क लाना को कोई जबाब नहीं सूचता तो वो मीटिंग का बहाना करके वहां से चली जाती है लेकिन जाने से पहले बेनी से कहती है कि जो कुछ भी वो कह रही थी वो उस पर गौर करे अगली सुबह दोड़ने के बाद लाना सास लेने के लिए जील के पास रुख जाती है सीन शिफ्ट होता है और क्लास के बाद वो देखती है कि बेनी का बैग जमीन पर पड़ा था वो आसपास नजर दोहाती है कि कोई उसे देख तो नहीं रहा फिर वो बेनी के बैग से उसका स्वेटर निकाल कर सुनधती है और वापस बैग में रख देती है फिर दर्वाजा खुलने की आवाज सुनकर वो वाश रून में चली जाती है और वहाँ जुखकर टेप से पानी पीने लगती है इसके बाद जैसे ही वो उठती है अपने सामने बेनी को देखकर नर्वस हो जाती है बेनी उसके बाए तरफ को पकड़ लेता है और वो उसका हाथ हटा देती है पर बेनी मुस्कुराते हुए दोबारा वहीं हाथ रख देता है और आगे बढ़कर उसकी गर्दन पर किस करता है लाना उसकी बाहों में खो जाती है और तुरंथी होश में आकर उसे रोब देती है और कहती है कि उन दोनों के बीच दोबारा ये सब नहीं होना चाहिए और उसे धमकी देती है कि वो इसके लिए उसे स्कूल से निकलवा भी सकती है वो बेनी से कहती है कि वो आग से खेल रहा है और जैसे ही जाने के लिए मुर्ती है बेनी चिल्ला कर कहता है कि वो ये सब करना चाहती है पर लाना कहती है कि वो अपने किसी भी स्टुडेंट से प्यार नहीं कर सकती अगले दिन स्कूल के हॉलवे में बेनी लाना से कहता है कि वो प्लास के बाद उससे मिलना चाहता है पर लाना मिलने से इंकार कर देती है बात करते हुए वो लोग स्टेर्स की तरफ चले जाते हैं लाना कहती है कि उन दोनों के बीच जो कुछ भी हुआ था इसके लिए वो शर्मिंदा है वो बेनी से कहती है कि वो उसका खयाल अपने दिल से निकाल दे ये कहकर लाना वहाँ से चली जाती है और पारकिंग लोट में जाकर देखती है कि उसकी कार का साइड मेरे टूटा हुआ था और उसकी कार पर स्क्रेच लगे हुए थे फिर वो कार में बैटकर राशा को लेने के लिए उसकी स्कूल जाती है जहां बैटकर वो बोर हो रही थी सीन शिफ्ट होता है और हम लाना को अपने घर पर गार्डनिंग करते हुए देखते हैं उसका हस्बेंड वार उससे पूछता है कि उसकी कार को स्क्रेच कैसे लगा तो वो कहती है कि वो एक लैंपो से टकरा गई थी वार उससे पूछता है कि लैंपो से इस तरह की स्प्रेच कैसे हो सकते हैं तो वो कहती है कि कभी-कभी ऐसा होता है फिर वो लाना से कहता है कि उसकी चाय थंडी हो रही है और वहाँ से चला जाता है अगले दिन लाना क्लास में अपने स्टुडेंट्स को इंटर्शिप के लिए एक लेटर लिखने को कहती है और सबसे पूछती है कि किसी को कोई सवाल करना है इस पर बेनी हाथ उठा कर उससे सवाल करता है कि क्या वो स्कूल में जॉब छोड़ना चाहती है क्योंकि उसने उसे head mistress के पास जाते देखा था उसकी बात पर पूरी class हसने लगती है तब Lana कहती है कि वो head mistress को उसकी report करेगी इस पर बेनी कहता है कि Lana को head mistress के तलवे चाटना पसंद है उसकी बात पर Lana को गुस्सा आता है और वो उसके back को उठाकर classroom के बाहर फिक देती है और उससे कहती है कि या तो वो क्लास के बाहर चला जाए या फिर वो खुद चली जाएगी इसी बीच एक लड़का बोर्ड की तरफ दस्ट उठाकर फेकता जो लाना को हिट करते करते बचता है ये देखकर लाना क्लास के बाहर चली जाती है और स्टुडेंट्ट चियर करने लगते हैं अगले दिन जब लाना घर पर राशा को पढ़ा रही होती है तब उसका फोन बार-बार बजने लगता है पर जब भी लाना फोन उर्थाती है दूसरी तरफ से कोई नहीं बोलता अगले दिन जब लाना स्कूल जाती है तो टायम से पहले बेनी को क्लास में अकेला बैठा देख कर धर जाती है. और स्कूल की रिसेप्शनिस्ट को जाकर कहती है कि उसकी तभियत ठीक नहीं लग रही इसके बाद वो घर चली जाती है रात को दिनर बनाते वक्ट वार्ड उससे पूछता है कि उसका दिन कैसा रहा. तो वो जूट बोल देती है कि वो सारा दिन स्कूल में पढ़ाती रही और अपने स्टुडेंट्स के एक जाम पेपस भी चेक करती रही अगले दिन राशा को स्कूल में छोड़ने के बाद वो काम पर नहीं जाती और एक नदी के किनारे रुख कर एपल खाने लगती है फिर वो म्यूजियम में चली जाती है और थोड़ी देर तक पेंटिंग ज़र देखती रहती है अचानक उसकी नजर बेनी पर पढ़ती है उसे वहाँ देखकर वो घबरा जाती है और जल्दी जल्दी वहाँ से निकलने की कोशिश करती है पर lift में उसकी मुलाकात बेनी से हो जाती है बेनी लाना से कहता है कि वो उसे मिसकर रहा था इसलिए स्कूल जाना चाहता था फिर वो उसके जिसम को च्छूने के लिए आगे बढ़ता है. लाना भी आउट आफ कंट्रोल होकर उसे दो बार किस करने की कोशिश करती है पर बेनी उसे रोब देता है और अपनी उंगलियों को उसके जिस्म पर फिराने लगता है उस रात लाना को बार-बार बुरे सपने आते हैं कि उसकी फैमिली उससे दूर हो गई है और वो घबरा कर जाग जाती है अगले दिन वो चुपके से स्कूल के हिडमिस्ट्रेटर के आफिस में चली जाती है और वहां से एक जाम पेपर चुरा कर लाती है और जब सारे स्टुडन्ट लंच करने के लिए कैफेटेरिया में चले जाते हैं तो बेनी को फसाने के लिए वो पेपर उसकी कोट में रख देती है अगले दिन लाना ब्रेक रूम में बैठी दूसरी टीचर से बात करते हुए देखती है कि कुछ सिक्यूरिटी वाले बेनी को पकड़ कर कहीं ले जा रहे थे एक जाम पेपर चुराने के इलजाम में बेनी को स्कूल से निकाल दिया जाता है उसके जाने के बाद लाना उसे मिस करने लगती है और उसके साथ बिताय हुए पलो को याद करती है एक दिन लाना और राशा एक बुक स्टो में जाते हैं राशा को अपने फ्रेंट किम को गिफ्ट करने के लिए बुक खरीदना था पर वहाँ जाकर राशा कपड़े से बना हुआ है जानवर लेने की जिद करने लगती है और लाना उसे मना कर देती है थोड़ी देर में राशा कहीं गायब हो जाती है लाना उसे धूंडने लगती है और 45 मिनट तक धूंडने के बाद जब वो उसे नहीं मिलती तो लाना सिक्यूरिटी वालों से CCTV फुटेज दिखाने को कहती है CCTV फुटेज में वो देखती है कि बेनी उन दोनों का पीछा कर रहा था फिर वो राशा को स्टो से बाहर निकलते देखकर पैनिक हो जाती है पर तभी उसे वार्ट का फोन आता है कि राशा उसके साथ धर पर है ये सुनकर लाना खुश हो जाती है और सिक्यूरिटी वालों से माफी मान कर घर चली जाती है उस राट जब उसका परिवार सो रहा होता है तो उसे बार-बार दरवाजे पर दस्तक सुनाई देती है जो उसका भरम था वो बाहर जाकर चिलाती है तो वो आवाज शांथ हो जाती है फिर वो दरवाजा लॉक करके इमेजन करती है कि वो बेनी के साथ इंटिमेट हो रही है सारी रात इसी तरह बीच जाती है और सुभा वार्ड के आजाने से उसका सपना तूट जाता है वार्ड और Lana एक दूसरे को हग करते हैं और इसके बाद Lana अपनी कार ड्राइव करते हुए बेनी के घर पहुचती है वो थोड़ी दूर पर अपनी कार पाक करके बेनी का वेट करती है और जब वो अपने स्कूटर में आता हुआ दिखाई देता है तो लाना उसका पीछा करती है पीछा करते हुए वो एक सुनसान जगह पर पहुच जाती है और वहाँ पहुच कर वो अपनी कार की स्कूटर को टक कर मार कर उससे स्कूटर से गिरा देती है फिर अपनी कार को पाक करके थोड़ी देर के बाद वो कार से बाहर निकलती है और इससे पता चलता है कि बेनी से प